आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने एक फोटो देख रहे होंगे और आपको बता दूं कि ये टाटा ग्रुप के पूर्व चेयरमैन साइरस मिस्त्री हैं। अभी हाल ही में सड़क हादसे में इनकी डेथ हो गई है। तो ऊपर वाले से दुआ करिए कि इनका, इनकी आत्मा को शांति मिले और इनके परिवार को इस दुख की घड़ी में सहन शक्ति दे। तो इनके बारे में एक सामान्य जानकारी हम लोग देख लेते हैं। कुछ और पिक्चर हैं, देख लीजिए आप लोग। और आप देखिए इनका परिवार है, इनके दो बेटे हैं, इनकी पत्नी है और इनका जन्म आप देखिए महाराष्ट्र में हुआ था। इनका संबंध ये महाराष्ट्र आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा, मुंबई इसकी राजधानी है। और आप देखेंगे कि अगर महाराष्ट्र के बारे में हम लोग बात करें तो इसे राज्य कब बनाया गया था? 1 मई 1960 में। और आप देखेंगे कि यहाँ विधानसभा में 288 सीटें देखने को मिलेंगी, विधान परिषद में 78 सीटें देखने को मिलेंगी, राज्यसभा में आपकी 19 सीटें हैं, लोकसभा में आपकी 48 सीटें आपको देखने को मिलेंगी। टाटा ग्रुप की बात करें या टाटा सन्स की बात करें तो आप देखेंगे कि इसकी स्थापना 1868 में हुई थी। इसका हेडक्वार्टर भी आपको मुंबई में देखने को मिल जाएगा। अगर हम लोग मिस्त्री साहब के बारे में बात करें तो आप देखेंगे इनका पूरा नाम साइरस पलोनजी मिस्त्री है और इनका जन्म 4 जुलाई 1968 में बॉम्बे, मुंबई, महाराष्ट्र में हुआ था। इनके पिता का नाम पल्लोनजी मिस्त्री था और उनकी माता का नाम पेट्सी पेरिन दुबास था, जो आयरलैंड की रहने वाली थी। उन्होंने अपनी शुरुआती पढ़ाई बॉम्बे की cathedral and John Connon school से की थी। और आप देखेंगे 1990 में इन्होंने लंदन यूनिवर्सिटी के इंपीरियल कॉलेज लंदन से सिविल इंजीनियरिंग किया और फिर 1996 में लंदन यूनिवर्सिटी से लंदन बिजनेस स्कूल से उन्होंने मैनेजमेंट की पढ़ाई की। और साइरस मिस्त्री की पत्नी का नाम रोहिका है, चागला है और इनके दो बेटे हैं, फिरोज मिस्त्री और जहान मिस्त्री। इन्होंने भारत के साथ साथ आयरलैंड देश की भी नागरिकता ले रखी है, भारत के स्थायी निवासी हैं। अगर हम लोग इनके करियर की बात करें तो आप देखेंगे कि मिस्त्री ने अपने करियर का construction company Shapoorji Pallonji and co limited में डायरेक्टर के रूप में 1991 में ज्वाइन किया था। उसके बाद आप देखेंगे मिस्त्री ने टाटा सन्स के बोर्ड को 1 सितंबर 2006 को ज्वाइन किया था, जब उनके पिता की ने रिटायरमेंट लिया था। वे टाटा एलेक्सी लिमिटेड में 24 सितंबर 1990 से लेकर 26 अक्टूबर 2009 तक काम किया और टाटा पावर को लिमिटेड में 18 सितंबर 2006 तक डायरेक्टर के रूप में भी काम किया। फिर आप देखेंगे साल 2013 में उन्हें टाटा समूह का चेयरमैन बनाया गया और साथ ही वे टाटा समूह की Tata Industries, Tata Steel, Tata Motors, Tata Consultancy Services, Tata Power, Tata Tele Services, Indian Hotels, Tata Global wave Beverages और टाटा केमिकल्स के चेयरमैन पद पर बने हुए थे। फिर आप देखेंगे 24 अक्टूबर 2016 को टाटा समूह के बोर्ड मेंबर्स ने साइरस मिस्त्री को टाटा समूह के चेयरमैन पद से हटा दिया था और ये विवाद काफी चर्चा में भी उस समय रहा था। उनके बाद फिर से एक बार टाटा समूह के बोर्ड मेंबर्स ने रतन टाटा को दोबारा चेयरमैन बनाया था। और क्यों साइरस मिस्त्री को चेयरमैन पद से हटाया गया था ये भी आप लोग जान लीजिए। मिस्त्री को टाटा समूह के चेयरमैन पद से हटाने का कोई आधिकारिक कारण सामने नहीं आया, लेकिन सोर्सेस के अनुसार अगर आप देखेंगे उस समय साइरस मिस्त्री चेयरमैन बनने के बाद टाटा, टाटा समूह का कोई भी फैसला बिना बोर्ड मेंबर्स के विचार विमर्श के ही ले लिया करते थे। और कार्यकाल के दौरान आप देखेंगे जिस प्रकार की टाटा समूह की ग्रोथ बोर्ड मेंबर्स ने सोची थी वैसी पूरी पूरा नहीं कर पाए और उनको चेयरमैन पद से हटाए जाने के बाद उन्होंने इस बात को लेकर कोर्ट तक गए थे, लेकिन कोर्ट ने उसे खारिज कर दिया था। तो ये शॉर्ट Biography आप लोग कह सकते हैं साइरस मिस्त्री की है, ठीक है। तो ये आप लोग याद रखिएगा।